ये ऑटो पे क्यों नहीं रखा? मैं पिछले सात आठ मिनट से पढ़ाने लग रहा हूँ। मैं मैं आपको बहुत सारी चीज़ें बता दी मैंने, हमने ये कर लिया, ये भी रिवाइज कर लिया, मैंने आपको बता दिया कि क्या पढ़ना है, इनके नाम पढ़ लिए हमने। मैं यहाँ पर खड़ा हूँ यार, मैं पिछले सिक्स फोर्टी सेवन पर मैंने क्लास को स्टार्ट कर दिया था यार। आज मोए मोए हो गया यार, सच में मोए मोए हो गया मेरे साथ। अबे यार <laughs> अब आए टेक्निकल टीम वाले कह रहे सर अभी क्लास नहीं स्टार्ट हुई है। चलिए एनीवे, सुबह सुबह मोए मोए हो गया मेरे साथ, है ना। तो <laughs> ओ यार, चलिए एनीवे, सभी का नमस्कार यार, <laughs> सत श्री अकाल, जय हिंद, जय श्री राम, हर हर महादेव। स्वागत है सभी का एक बार फिर से, फिर से Bankers Adda का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है गगन। तो बहुत सारे बच्चे <laughs> अरे यार, चलिए टाइम नहीं वेस्ट करते, बहुत टाइम वेस्ट हो गया मेरा वैसे ही है। तो होता पता है क्या, एक्चुअली दो चीज, दो बटन होते हैं, यहाँ पर होता है एक स्टार्ट का और यहाँ पर होता है गो लाइव का। मैंने इनको ऑटो करा हुआ है कि दोनों नहीं दबाने मेरे को, मैं एक दबाऊंगा और क्लास स्टार्ट हो जाएगी। आज इन्होंने ऑटो नहीं किया हुआ था, आज दोनों बटन दबाने पड़ने थे और वही काम हो गया। मोए मोए कैसे करता है वो मोए मोए, और हम यहाँ वेट कर रहे हैं और मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ यार। मैं, मैं भी देख रहा हूँ बच्चे क्यों नहीं आ रहे आज। मैं कहा, क्या पता ठंड होगी होगी, मैं बोल रहा हूँ क्या हो गया अभी, आप आंसर क्यों नहीं दे रहे आप लोग। चलिए शुरू करते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं है आज। आज कोई भी नेशनल डे नहीं है, कुछ नहीं है। हाँ, कहीं एक चीज़ ज़रूर है, कहीं वेबसाइट को अगर आप फॉलो कर रहे हो तो उन वेबसाइट्स के ऊपर नेशनल हॉर्स डे भी लिखा है। तब कभी ना डिटेल ज़रूर पढ़ना, नेशनल ना अमेरिका के लिए भी हो सकता है। अगर ब्राज़ील का इंडिपेंडेंस डे है तो उनका नेशनल इंडिपेंडेंस डे है, अगर हमारा इंडिपेंडेंस डे है तो हमारा नेशनल इंडिपेंडेंस डे इंडिया का है ये। वैसे एक हॉर्स डे भी है, नेशनल हॉर्स डे। बच्चा मेरे को मैसेज कर रहा है टेलीग्राम पे कि सर आपने नेशनल हॉर्स डे नहीं करवाया। मैंने उसको बोला, मैं कहा बेटा इसको खोल के देखा नेशनल हॉर्स डे क्या होता है। कह रहा सर घोड़ों की इंपॉर्टेंस बताते हैं। मैं कहा भाई देख तो कौन मनाता है। कह रहा अच्छा सर अमेरिका वाले मनाते हैं, तो ये नहीं पढ़ने। मैं कहा कैसी बात कर रहे हो यार। तो ठीक है, ध्यान रखना है, ये कुछ दिन है, फिर से रिवाइज कर लेते हैं एक बार फिर से, सेकंड टाइम। दस को हम मनाते हैं seventy fifth human, human rights कह रहा हूँ मैं <laughs> human right, seventy fifth human rights day, साथ ही हमारा नोबेल प्राइज डे होता है। ग्यारह तारीख को यूनिसेफ का स्थापना दिवस, साथ ही इंटरनेशनल का माउंटेन डे। बारह को international universal health coverage day, और पिछला कल यानी कि चौदह दिसंबर को मनाते हैं हम नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे। अब अगला कल सोलह दिसंबर को मनाया जाएगा विजय दिवस। अब याद है विजय दिवस?
बोलो सर विजय दिवस कैसे हो सकता है? विजय दिवस तो सर कारगिल विजय दिवस होता है। नहीं, दो विजय दिवस होते हैं। जब हमने बात की थी मैत्री दिवस के बारे में, मैत्री दिवस कब मनाया जाता है? हर साल 6 दिसंबर को। मैंने क्या बोला था कि ये युद्ध कब खत्म हुआ था, पाकिस्तान ने कब सरेंडर किया था, ऑफिशियली ये बंद कब हुआ था? ये हुआ था बंद 16 दिसंबर 1971 को। तो कल का दिन हमने बांग्लादेश को बना दिया था, तो कल का दिन हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो कल आपको थोड़ी सी स्टोरी भी बताऊंगा, कहानी भी बताऊंगा, तो मज़ा आएगा कल की क्लास में। चलिए शुरू करते हैं आगे। और तो कुछ क्वेश्चन ज़रूरी नहीं है इस पर क्या बनाए, प्लेयर ऑफ द मंथ पर लिटरली कुछ क्वेश्चन नहीं बनता। यही आएगा कि इस महीने का प्लेयर ऑफ द मंथ कौन था। ये आपकी अब टैलेंट के ऊपर है, आपके रटने की क्षमता के ऊपर, आप कितना रट सकते हैं। तो ऑस्ट्रेलियन ट्रेविस हेड नवंबर महीने के लिए मिल चुका है इनको मेल में। फीमेल में बांग्लादेश की नाहिदा अख्तर को मिला है। अब मान लीजिए आपका जब भी एग्जाम है, जब भी आपका एग्जाम होता है, ठीक है, अगले साल मान लीजिए दिसंबर में एग्जाम है ना, तो उससे पिछले छः महीने के प्लेयर ऑफ द मंथ याद कर लेना। अब हमारा SBI क्लर्क आ रहा है सबसे पास, तो मार्च में एग्जाम होगा, पिछले छः महीने यानी कि सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी। बोलेंगे सर मार्च का भी तो पढ़ना पड़ेगा, लेकिन बेटा प्लेयर ऑफ द मंथ मार्च का नहीं आता ना, मार्च का प्लेयर ऑफ द मंथ तो अप्रैल में आएगा ना। तो ठीक है, तो इसको आप छोड़ना चाहें छोड़ दीजिए, कोई बड़ी बात नहीं है। यहां पर आइए सीधा, तो सितंबर में हमारा शुभमन गिल भारत का पहला और इकलौता प्लेयर जो दूसरी बार प्लेयर ऑफ द मंथ बना है एक ही साल में, बल्कि शुभमन गिल, शुभमन गिल ध्यान रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट। हाँ, लड़कियों की बात करें, लड़कियों में तो उत्पात मचाया हुआ इसी साल एशली गार्डनर एक, एशली गार्डनर दो, एशली गार्डनर तीन। ऐसे से कुछ अगर क्वेश्चन बन सके तो हमको थोड़ा सा रेडी रहना चाहिए। इस साल में दो बार player of the month Shubman Gill को मिल चुका है। लड़कियों की बात करें सबसे ज्यादा बार तीन बार Ashleigh Gardner, Ashleigh Gardner, Ashleigh Gardner Australian को मिल चुका है। सितंबर में लड़कियों में चमारी अट्टापट्टू श्रीलंका वाली को, और अक्टूबर में रचिन रविंद्र जो न्यूजीलैंड से हैं और हेली मैथ्यूज जो कि वेस्ट इंडीज से हैं। देखिए क्वेश्चन कुछ भी बन सकता है, अभी तक नहीं बना तभी मैंने आपको ये चीज बताई है। इस साल में दो बार शुभमन गिल, तीन बार एशली गार्डनर फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया। चलिए आगे, इस पर भी कुछ नहीं क्वेश्चन बनता। आसाद शफीक रिटायर हुए हैं, ये कहाँ से खेलते थे? आसाद शफीक रिटायर हुए हैं, ये कौन है, कौन से देश से बिलोंग करते हैं? इससे ऊपर आपके पास क्वेश्चन नहीं बनेगा। और ये रही सारी की सारी रिसेंट की रिटायरमेंट्स। चलिए, हाँ, आज से एक नई चीज़ मैं स्टार्ट कर रहा हूँ इस क्लास में। हम इस क्लास में एक Static GK का टॉपिक किया करेंगे। जनरली ऐसा होता है कि नेशनल पार्क कर लिया, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होगी, लेकिन वो चीज़ें पेपर में कम पूछी जा रही है। पेपर में पूछ लेगा आपसे कि यूनाइटेड नेशन के बारे में पूछ लेते हैं, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, उसका डायरेक्टर जनरल कहाँ पर है, और चीज़ वही बताऊंगा जो याद कर सकूँ, जो मैं भी याद कर सकूँ। तो आज से बहुत ही प्यारी चीज़ आपके लिए, यूनाइटेड नेशन के हेडक्वार्टर और उनके जो रिस्पेक्टिव हेड्स हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। यूनाइटेड नेशन भी नहीं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के, वो अब आज से किया करेंगे। तो चलिए फटाफट क्वेश्चन आंसर की शुरुआत करते हैं। पहला, हाल ही में सिर्फ 56 पारियों में सबसे तेज 2000 टी ट्वेंटी रन बनाने के मामले में विराट कोहली की बराबरी किसने की? हमने क्या पढ़ा था, पारियां दोनों की सेम है, बस मैच कोहली ने 60 खेले हैं और दूसरा जो नाम है जिसका उसने 59 खेले हैं। बताएं, शाबाश। तो इसका जवाब क्या हो जाता है? इसका जवाब हो जाता है बेटा सूर्य कुमार यादव। सूर्य कुमार यादव हो जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट। बस और क्या, कुछ नहीं। कल सूर्य कुमार ने 100 बना दिया और इंडिया ने पहली बार साउथ अफ्रीका में टी ट्वेंटी सीरीज को ड्रॉ करवा दिया। हम जीते नहीं हैं कभी भी हम वहां पर, लेकिन कल तीन मैच की टी ट्वेंटी सीरीज खत्म हुई। पहला मैच बारिश ने धो दिया, दूसरा मैच साउथ अफ्रीका ने इंडिया को धो दिया और तीसरा मैच इंडिया ने साउथ अफ्रीका को धो दिया। तो एक दूसरे को धोने के बाद अब मैच सॉरी सीरीज टाई हो चुकी है और पहली बार इंडिया ने साउथ अफ्रीका में सीरीज को टाई कर दिया। तो दोनों को बात करें हम, दोनों ने छप्पन छप्पन पारियों में किया, यानी कि दोनों थर्ड नंबर पर हैं। फर्स्ट और सेकंड पर कौन है? पाकिस्तान के हैं बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान, जिन्होंने केवल बावन पारियां ली थी। कितनी? केवल 52 इनिंग्स ली थी। वेरी इंपॉर्टेंट। चलिए अगला, इस पर भी कोई क्वेश्चन नहीं बनाया क्योंकि गुवाहाटी मास्टर्स ही हुआ है टूर्नामेंट। इसमें अश्विनी पोनप्पा करके एक प्लेयर हैं और साथ है तनीषा क्रास्टो। इन दोनों ने गुवाहाटी मास्टर्स टूर्नामेंट जीता। आपको कमाल की बात बताऊं, Ashwini Ponnappa is from Karnataka. Tanisha Crasto पता कहां से है? She born in abroad. अब देखो ऐसे भी लोग हैं, कुछ लोग हैं जो भारत छोड़ के जाना चाहते हैं, कुछ लोग हैं जो इंडिया आना चाहते हैं। क्या नाम है? ताहिरा क्रास्टो। ताहिरा ही ना नाम, क्या लिख दिया मैंने? अरे तनीषा, ताहिरा कौन है? <laughs> तनीषा का तो Tanisha Crasto was born in Dubai. ये, ये वाला इंडियन मेरे को बहुत अच्छे लगते हैं यार, मजा आया। <laughs> देख रहे, बहुत अच्छे लगते हैं ये लोग। <laughs> तो इंडियन है नहीं है पता नहीं है, जो भी है तो हाँ, एनीवे छोड़ो इन चीजों को। Ashwini Ponnappa from Karnataka, Tanisha, Tanisha Crasto from UAE, इन दोनों ने मिलकर जीत लिया है गुवाहाटी मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट। किसको हराया इन दोनों ने? इन्होंने हराया ताइपेई। ताइपेई क्या है? चाइनीज ताइपेई, हमने बात की थी, ताइवान की बात की थी। तो ताइवान के सुंग शियो युन और यू चीन हुई को हराया है। अच्छा, एक आप सभी से मैंने करेक्शन करवानी थी यार, एक करेक्शन करनी थी मेरे को। आ, मैंने आपको एक दिन बोला था कि बांग्लादेश के बारे में हमने जब बात पढ़ी थी तो बांग्लादेश की नेशनल गेम मैंने हॉकी बताई थी। हॉकी नहीं है, कबड्डी है। वो थोड़ा सा स्लिप ऑफ माइंड हो गया था, मैंने वो लिख भी दिया था उस चक्कर में, लेकिन आपके साथ करेक्शन करनी जरूरी है, प्लीज इसको करेक्ट कर लें। It is kabaddi. Thanks Raman ji, my message to all the aspirants is that studying current affairs is crucial to clearing any competitive exams. Hmm, yes Atul, Current अफेयर का यार पता क्या चक्कर है, करंट अफेयर एक ऐसी सी चीज़ है जिस पर लोग फोकस नहीं करते। क्वांट रीजनिंग इंग्लिश झक मार के पढ़ रहे हैं लोग, हर कोई पढ़ रहा है, कोई बैंक की तैयारी कर रहा है उसके दिमाग में है कि भैया मैथ अच्छी करनी पड़ेगी, अपनी कैलकुलेशन अच्छी करनी पड़ेगी, रीजनिंग अंग्रेजी अच्छी करनी पड़ेगी। वो मेंस के सोच के ही नहीं चलते कभी भी यार मेंस में यार जीए का बहुत बड़ा रोल है। अब क्वांट रीजनिंग इंग्लिश दुनिया कर रही है, मैथ कौन पढ़ रहा है, मतलब सॉरी जी करंट अफेयर कौन पढ़ रहा है, इल है। यही चक्कर पड़ जाता है सिलेक्शन और नॉट सिलेक्शन के बीच में। चलिए आगे, ठीक है, एक करेक्शन कर लेना प्लीज इसको। चलिए हाँ, रिसेंटली 18वां वॉलीबॉल वर्ल्ड कप कहां पर खत्म हुआ? वेरी इंपॉर्टेंट। तो यार अतुल यार सुबह सुबह क्या कर रहे हो यार, तुम तो चिल करो यार, सोया करो। मेरे जितने भी फ्रेंड्स हैं मैं उनको सभी को देखता हूँ। आप तो one of my very good friends, वो पीएनबी में है पीओ, यहीं पर है बल्कि दिल्ली में हेडक्वार्टर्स में ही। तो उनको अब तो वो हो गया, कह रहा कि मैंने कहा फिर आने जाने का चक्कर क्या रहता है, कह रहा यार बस आना है दस बजे, जाने का कोई चक्कर नहीं है। मैंने कहा फिर उठते कब है, कह रहा नौ बजे। <laughs> मैं कहा क्यों, कह रहा यार प्रिपरेशन के टाइम में बहुत सुबह उठ उठ के करंट अफेयर पढ़े, मैंने सोचा था एक बार लग गया ना माँ कसम नौ बजे से पहले कभी नहीं उठूंगा, एंड ही इज डूइंग दिस। <laughs> तो एनीवे अठारहवां वॉलीबॉल क्लब वर्ल्ड कप भारत में खेला गया। भारत में कहाँ कर, बेंगलुरु में खेला गया। हमने बात की थी कि ऑल ओवर ये अठारहवां एडिशन था, लेकिन इंडिया में ही पहली बार हुआ। और कौन जीता इसके बारे में हमने बात पढ़ी थी, ये जीता सिर सकोमा पेरुगिया जो कि इटली का एक क्लब है। सेकंड आया इटामे मिनास जो कि ब्राजील का एक क्लब है। और इंडिया की तरफ से किसने रिप्रेजेंट किया था वो आप बताओ, बताओ शाबाश। I'll get ready for office now. Keep putting your efforts. Current affairs is a very crucial section. Thank you so much, Atul. चलिए बताओ, और एक बार वीडियो को यार लाइक भी कर दिया करो, थोड़ा सा अच्छा लग जाएगा मेरे को भी कि तिरासी लोग बैठे हैं, कम से कम तिरासी तो लाइक कर रहे हैं। या तो देखो मेरा कंटेंट एवरेज होता, मज़ा ना आ रहा होता आपको, ये मेरी गारंटी है। Go around the YouTube, English में पढ़ लो, हिंदी में पढ़ लो, पंजाबी में पढ़ लो, उर्दू में पढ़ लो, तेलुगु में पढ़ लो, कन्नड़ में पढ़ लो, गारंटी मेरी है, पीपीटी नहीं मिलेगी ऐसी आपको, ना कंटेंट मिलेगा। चॉइस इज योर्स, नहीं कोई चॉइस नहीं, लाइक करो इसको। <laughs> तो जवाब इसका बहुत ही सिंपल, अहमदाबाद डिफेंडर्स इंडिया ने रिप्रेजेंट किया था और छः टीमें थे, हम लास्ट आए हैं, बट कोई बात नहीं, कहीं ना कहीं से तो कभी ना कभी तो शुरुआत होगी ही। चलिए तो अहमदाबाद डिफेंडर्स। अगला, लोकसभा है जो नए पार्लियामेंट की, ये कौन सी थीम पर बनी हुई है? बहुत प्यारा सा क्वेश्चन मैंने आपको कल बताया था, जब लोकसभा पे वो जो चार लोगों ने एक तरह से कह लीजिए अटैक किया था, उनकी जो प्रोसीडिंग्स को भंग करने की कोशिश की गई थी, चार लोग पकड़े गए हैं। नीलम आज़ाद है एक यूपी से, नहीं हरियाणा से, एक सागर शर्मा है यूपी से, और दो और लोग हैं।
टोटल एक्चुअली इन्होंने पांच लोगों को पकड़ा है, देखते हैं क्या निकलता है, क्या क्या इनका एम क्या था। तो जवाब इसका क्या है, मैंने क्या बताया था, लोकसभा बनी है पीकॉक की थीम पर और राज्यसभा बनी है लोटस की थीम पर। इन दोनों चीजों को हम ध्यान में रखेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट। और ये हमने पढ़ा था। और 13 दिसंबर 2001 को भी पार्लियामेंट में अटैक हुआ था। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री मोदी ने अटल पेंशन योजना लॉन्च करी मई 2015 को, कहां से? देखो थीम के बारे, सॉरी थीम कह रहा हूं, स्कीम के बारे में हम जब पढ़ते हैं ना, इस चीज को बहुत ध्यान रखना है। एक तो ये इंपॉर्टेंट रहता है कि कौन सा मंत्रालय उस स्कीम को इंप्लीमेंट कर रहा है, दूसरा ये इंपॉर्टेंट रहता है कि कब कहां लॉन्च किया था इसको। तो मई 2015 में प्रधानमंत्री मोदी जी ने इसे लॉन्च किया था कोलकाता से। और अटल पेंशन योजना के बारे में मैंने क्या किया था कि आप जवानी के टाइम पर थोड़ा-थोड़ा पैसा अपना बचा कर रखें ताकि 60 साल के बाद आपको 1000 रुपए से लेकर 5000 रुपए तक की आपको एक तरह से पेंशन मिलनी शुरू हो जाए। इसके बारे में हमने पिछले कल बहुत डिटेल में पढ़ाई कर ली थी। और कौन सा मंत्रालय करेगा, जस्ट इमेजिन, पैसे कौन देगा? अरे फाइनेंस तो देगा। <laughs> चलिए, है ना। प्रधानमंत्री मोदी ने उद्घाटन किया global partnership on AI summit का। हमने क्या पढ़ा था बहुत अच्छे से जीपे के बारे में। इसके कितने मेंबर्स हैं? याद होगा कि इन्होंने न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन को अडॉप्ट किया है। ये 2018 में इसका आइडिया आया था, बना ये 2020 में है। और टोटल कितने मेंबर्स हैं इसके? 29 मेंबर्स हैं, 28 देश हैं और एक यूरोपियन यूनियन भी इसका मेंबर है। और ये कहां पर हो रहा है बताओ? कल हमने पढ़ा था ये हो रहा है जहां पर जी ट्वेंटी हुआ था, यानी कि भारत मंडपम नई दिल्ली, जिसके आगे दुनिया का सबसे बड़ा नटराज का स्टैचू है, twenty feet eight feet in height उसका स्टैचू है। तो 28 देशों के लोग आए थे, साथ ही यूरोपियन यूनियन जीपे की बैठक में आए थे। यहाँ पर बढ़िया बढ़िया इन्होंने बातें करी कि भैया मोदी प्लस मेलोनी मेलोडी तो ठीक है, लेकिन गाना गाना बंद करवा दो मुझसे, मैं गाने नहीं गाता, वो सभी बातें हुई हैं। तो जीपे का समिट 2024 में इंडिया होस्ट कर रहा है। पिछला कौन करा था? जापान ने किया था। और जीपे के बारे में हमने बात करी थी बड़े अच्छे से कि 2020 में इसको ऑफिशियली लॉन्च किया था OECD वालों ने, organisation for economic cooperation and development, और फिर OECD के बारे भी बातें की थी हमने। हाँ, कोई नया बच्चा है बोलूंगा बेटा घबराना नहीं, अभी पिछले कल की रिवीजन चल रही है, क्योंकि रिवीजन इज नेसेसरी। एक आपको फॉर एग्जांपल चीज बता देता हूं आपको, मान लो 6 महीने पहले का आप करंट अफेयर पढ़ते हैं, I am sure है ना, आप जब मार्च 2024 में पहुंचोगे आपको 6 महीने करने पड़ेंगे, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी एंड फरवरी। अब या तो आप हर महीने के ना हजार हजार करंट अफेयर कर लो, टोटल कितना होगा 6000 करंट अफेयर। बट ये देखो सिर्फ करना नहीं है, उसको याद भी रखना है। जैसे किताब सिर्फ लेना पर्पज नहीं होता ना, किताब को सिर्फ कॉमिक्स की तरह पढ़ना पर्पज नहीं होता ना, किताब को समझना भी है, तभी फायदा है, नहीं तो किताब पढ़ी ना पढ़ी एक बराबर। तो या तो ये कर लो, या फिर मैं लेके चलूंगा आपको महीने का 250 से 300 करंट अफेयर करेंगे बस, छह महीने के 1800 करंट अफेयर कर लेंगे बस। या तो इसको दो तीन बार रिवाइज कर लो या फिर इसको एक बार कर लो, चॉइस आपकी है। मैं इतनी गारंटी देता हूं इस क्लास से 80 टू 90 परसेंट करंट अफेयर पक्का आएगा, इससे 100% आ जाएगा। अब ये अपने आप समझदारी से सोचो, एक बार पढ़ के आपको याद हो जाएगा, या इस चीज को अगर हम तीन बार पढ़ लें और अगर आपके 40 में से 36 सवाल सही हो जाए वो आपको सही लगेगा, वो मेरे को बताओ, सोचकर बताओ एक बार। तो यहां पर इस क्लास में बेटा रिवीजन पर थोड़ा एक्स्ट्रा जोर दिया जाएगा। ये चीजें हमने कल डिटेल में कर ली थी, लेकिन आज इसको क्वेश्चन आंसर फॉर्म में करेंगे। आज जो चीजें डिटेल में करेंगे उसको कल क्वेश्चन आंसर फॉर्म में करेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल, टाइम नहीं वेस्ट करते कि who took over as Poland का प्राइम मिनिस्टर फ्रॉम मा, क्या नाम था इनका यार, मातेउस मोरावेकी। शाबाश। Who took over as Poland का प्रधानमंत्री, ये सभी के सभी चारों लोग इस वक्त खबरों में हैं। कौन कौन है? पेड्रो सांचेज ये बना है रिसेंटली, दोबारा से बना है स्पेन का प्रधानमंत्री। जेवियर मिलेई ये कौन है? ये अर्जेंटीना के राष्ट्रपति बने हैं। किसको रिप्लेस कर कर? एल्बर्टो फर्नांडेज को रिप्लेस कर कर। और लुक फ्राइडन ये बने हैं लग्जमबर्ग के प्राइम मिनिस्टर। तो बचा कौन? डोनाल्ड टस्क बचा। वेरी इंपॉर्टेंट। तो चारों के चारों नामों को याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बन जाता है प्राइम मिनिस्टर राष्ट्रपति। तो ये रहे पोलैंड, और पोलैंड की कैपिटल क्या थी? वॉरसॉ। अगला करेंसी भी ध्यान रखना, बड़ी क्रेजी सी लगी मेरे को, ज़्लॉटी। अगला, अकॉर्डिंग टू यूनाइटेड नेशन का office on drugs and crime, South East Asia में अफीम की रिपोर्ट के हिसाब से दुनिया का सबसे बड़ा अफीम का उत्पादक कौन बन चुका है? बिगेस्ट ओपियम प्रोड्यूसर। बताओ, बिगेस्ट ओपियम प्रोड्यूसर। पिछले साल तक बोला कह रहे कि अफगानिस्तान था, लेकिन जब से तालिबान आया है तब से अफगानिस्तान में बहुत कमी आ गई है अफीम की खेती की, क्योंकि उनके अकॉर्डिंग हराम है, उन इस्लाम धर्म में हराम है। आ, काफ़ी चीज़ें हमने जैसे पढ़ा था हलाल के वक्त पर, एक होती है हलाल, एक होता है हराम, तो हराम है वहाँ पर। तो इसलिए म्यांमार आ चुका है टॉप पर, और मैंने आपको दिखाया था कि ऐसे कुछ करके लोग नशे कर लेते हैं, इसमें से ही खा लेते हैं, इसको फिर सुखा सुखा के पता नहीं क्या कुछ बना लेते हैं। तो एनीवे, तो हाँ, म्यांमार आ चुका है टॉप पर अकॉर्डिंग टू यूनाइटेड नेशन का office on drugs and crime South East Asia की ओपीएम सर्वे में। अब तक कौन था इससे पहले? इससे पहले था ताल-, अ, अफगानिस्तान। और म्यांमार के बातें थोड़ी सी बातें ये थी। मिंट सोए प्रेसिडेंट है, मिन ओंग प्राइम मिनिस्टर है, कैपिटल नाइपीडॉ और करेंसी हो जाती है क्यात। Next question, former United Nation के सेक्रेटरी जनरल पता नहीं कौन, इनको ऑनर किया गया लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड के साथ at the power of one award ceremony in USA. Very important question, star mark कर लो, पेपर में आपके क्वेश्चन फंस रहा है, आज ही बता रहा हूं मैं।
पेपर में आपको क्वेश्चन फंस रहा है तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? बिल्कुल बैंकी मून। लेकिन बाकी कौन शख्स हैं ये? बाकी शख्स बड़ी बड़ी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के हेड्स हैं। टेड्रोस अधानोम डब्ल्यू एच ओ के हेड हैं, Ngozi Okonjo Iweala World Trade Organization के हेड हैं, सुल्तान अल जबर अभी अभी कॉप 28 खत्म हुआ है दुबई यूएई में, उसके हेड हैं, और जज जोआन ई डोनोघुए ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के प्रेसिडेंट हैं। अब जैसे मैंने बोला था छोटा छोटा एक एक कदम gk भी अपनी सुधारेंगे। तो आज की हमारी सबसे बड़ी gk का टॉपिक होने वाला है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और उनके हेडक्वार्टर्स। बहुत इंपॉर्टेंट है, सभी के सभी याद करने पड़ेंगे, कोई दो राय नहीं है कि सर छोड़ दें, नहीं, और याद हो भी जाएंगे। 90% मुझे भी याद है इनमें से। तो वर्ल्ड बैंक की बात करते हैं, headquartered in Washington DC, president कौन हो जाते हैं? अजय बंगा, रिसेंट है ये। International Monetary Fund same Washington DC, एक ही सड़क पर बने हुए हैं दोनों, वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ वॉशिंगटन में। इसके कौन प्रेसिडेंट कौन है? Christine sorry Kristalina Georgieva. United Nation की बात करते हैं, न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। मोदी जी ने वहां पर योगा करवा दिया था, आपको याद होगा। इस बार का इंटरनेशनल योगा डे न्यूयॉर्क में मनाया गया है ना। और इसके कौन है हेड? एंटोनियो गुटेरेस, जो कि पोर्चुगल से हैं। फिर बात करते हैं यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली के। कल आपको क्वेश्चन दिया था मैंने, क्वेश्चन ऑफ द डे, कौन है इस वक्त सेवेंटी एट्थ जनरल असेंबली चल रही है, इसके हेड कौन है? डेनिस फ्रांसिस। अगला International Court of Justice, very important, ये है द हेग नीदरलैंड्स में, इसके हैं जज जोआन ई डोनोघुए। नाटो की बात करते हैं, National North Atlantic Treaty Organization, headquartered in Brussels Belgium. इसमें इंडिया और सॉरी इंडिया कह रहा हूं, माफ कीजिएगा, इसमें यूएसए और कनाडा को मिलाकर यूरोपियन कंट्रीज हैं, टोटल 31 नेशंस हैं। इसके हेड जेंस स्टोल्टनबर्ग। फिर दुनिया की सबसे शक्तिशाली महिला, याद है, दुनिया की सबसे शक्तिशाली महिला महिला यूरोपियन यूनियन की प्रेसिडेंट, यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर फिर से ब्रसेल्स में और प्रेसिडेंट का नाम अर्सला वॉन्डर लेयन। और दुनिया का सबसे शक्तिशाली बैंक कह लीजिए एक तरह से, क्योंकि उसकी गवर्नर सबसे शक्तिशाली है, यूरोपियन यूनियन का सेंट्रल बैंक, हेडक्वार्टर अलग है बस इसका, फ्रैंकफर्ट जर्मनी में। इसकी हेड कौन है? क्रिस्टीन लगार्डे। फिर डब्ल्यू एच ओ के बारे में हमने बात कर ली अभी, Geneva headquarter Tedros Adhanom. W T O के बारे में हमने पिछले में भी बात कर ली, Geneva headquarter Ngozi Okonjo Iweala. I L O International Labour Organization Geneva में गिलबर्ट हंगवो साहब। और एनडीबी न्यू डेवलपमेंट बैंक, जो कि ब्रिक्स कंट्रीज ने बैंक बनाया था साल 2014 में, शंघाई, और डायरेक्टर जनरल कौन है? डिल्मा रोसफ। तो कुछ तो हो गई है ये।
धीरे धीरे और भी याद करेंगे। अभी पे मत सोचना सर पहली बार में याद हो जाएंगी, नहीं, रीडिंग रखनी पड़ेगी, क्लास में डेली आना पड़ेगा। जब भी वर्ल्ड बैंक के बारे में बात करूंगा अजय बंगा का नाम आएगा, जब भी आईएलओ के बारे में बात करूंगा गिलबर्ट का नाम आएगा, जब भी यूनाइटेड नेशन की बात करूंगा तब एंटोनियो गुटेरेस और डेनिस फ्रांसिस का नाम आएगा। क्लास में डेली अगर आ रहे हो 90% चीजें आपकी खुद ही कवर हो जाएंगी। आगे चलते हैं, अभी खत्म नहीं हुआ। आसियान की बात करते हैं, बहुत बार बात कर ली हमने आसियान की, तो इसका हेडक्वार्टर है जकार्ता में, प्रेसिडेंसी है इंडोनेशिया के पास, लेकिन इसके हेड कौन है? डॉक्टर काओ किम हॉर्न, और ये हर साल बदलते हैं। अब अगले साल लाओस के पास प्रेसिडेंसी जा रही है तो ये फिर से बदल जाएंगे। आओ, एससीओ शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इस साल इंडिया ने इसकी बैठक की थी वर्चुअल यानी कि ऑनलाइन फॉर्म में, हेडक्वार्टर्ड इन बीजिंग, कमाल की बात है, है Shanghai cooperation, headquartered in Beijing है। आओ, और इसके हेड कौन है? Zhang Ming. SAARC, South Asian Association for Regional Cooperation, India और पाकिस्तान जैसी कंट्रीज भी हैं इसमें। 2016 के बाद बैठक नहीं हुई। इसका हेडक्वार्टर इन काठमांडू और अभी के लिए इसके हेड है गोलम सरवर। ये मैं गारंटी देता हूं किसी ने भी नहीं पढ़ाया होगा आपको सार्क वाला कि इसका भी कोई हेड है। अगला बिम्स्टेक, अगेन बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन इंडिया के लिए, इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं, बी से बिम्स्टेक, बी से बांग्लादेश, बांग्लादेश की कैपिटल ढाका, और इंद्र मणि पांडे एक इंडियन इसके हेड बने हैं। फर्स्ट टाइम एक इंडियन हेड बना है बिम्स्टेक का, ध्यान रखें very important, first time BIMSTEC का हेड एक इंडियन बना है इंद्रमणि पांडे। अगला United Nation Environment Programme, Nairobi Kenya and Inger Andersen. World weight lifting federation, World Wide Fund, तो इसके ग्लैंड में हेडक्वार्टर है। और कर्स्टन शुजीत, शुजीत मेरे को पढ़, पढ़, पढ़ा नहीं आता इनका यार, कर्स्टन इसका नाम है। फिर एक एशियन डेवलपमेंट बैंक आपको पता होगा, मांडालियोंग फिलीपींस में हेडक्वार्टर है और मासात्सागु आस्का आसाकावा इसके प्रेसिडेंट है। और एक नया टीम, नया एक मेंबर जो जी ट्वेंटी में जुड़ा है, अफ्रीकन यूनियन, बहुत इंपॉर्टेंट। अडिस अडाबा इथियोपिया में इसका हेडक्वार्टर है और अजाली असुमनी इसके प्रेसिडेंट हो जाते हैं। फिर यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर तो हमने पढ़ा था ब्रसेल्स में, लेकिन यूरोपियन यूनियन के पार्लियामेंट कहां पर है? स्ट्रासबोरो फ्रांस में। इसके हेड कौन है? रोबर्टा मेट्सोला। और last but not the least, International Solar Alliance का हेडक्वार्टर है गुरुग्राम में और हेड हो जाते हैं डॉक्टर अजय माथुर। पीडीएफ में मिल जाएगा, बिलीव मी, पेपर में क्वेश्चन बनते हैं, आगे भी बनेंगे। मोस्टली जो इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है मैंने कवर कर दी हैं, कुछ और बचेंगी कल और लेकर आ जाऊंगा, बस याद कर लेना यार, है ना। चलिए सर, कंफ्यूज हो जाती हूं मैं इनमें। अमनजोत यही तो बात है, हम कंफ्यूज हो तो जाते हैं लेकिन जज्बा वही है, अगर लगे रहो।
इसे पागल बनाओ कि पागल कंफ्यूज नहीं हो रहा तो डर रहा है बस, कंफ्यूज नहीं, you are not confuse, you are just scared. ऐसे हो जाएगा, कोई बात नहीं। तो लो भैया आज के Current Affairs की शुरुआत करते हैं। एक बार आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर ज़रूर कर दीजिए। और एक SBI क्लर्क वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जिसने भी SBI क्लर्क का प्रीलिम्स पेपर देना है और पास करना है उसके लिए एक बहुत ही छोटा सा, एक बहुत ही खूबसूरत सा गिफ्ट है मेरे पास। गिफ्ट तो क्या है, SBI क्लर्क का एक फास्ट ट्रैक रिवीजन बैच है बेटा, जो कि स्टार्टिंग टुमारो नहीं, अब स्टार्टिंग टुडे है। आज से स्टार्ट हो रहा है ये बैच। ये आपके सामने टाइम टेबल है, तीन से चार अंग्रेजी, साढ़े चार साढ़े पाँच रीजनिंग और सात से आठ क्वांट होगा। तो ये उन बच्चों के लिए है जो या तो बिगिनर हैं कि यार सर समझ नहीं आ रहा, परेशान हो रहा हूँ, I am very confuse कि लास्ट के डेज में क्या करना चाहिए, रिवीजन करूँ, टेस्ट सीरीज दूँ, क्या करूँ क्या ना करूँ, ठीक है। और जो बच्चे हैं, जो बच्चे चाहते हैं कि सर बस कोई गुंजाइश ना रहे, तो उनके लिए ये बैच है। पंद्रह दिन का ये बैच चलेगा, पंद्रह दिन तो नहीं, ये ज़्यादा ही चल रहा है, देख लीजिए। इसका प्राइस पहले बता दूं, इट्स वाई थ्री एट थ्री लगाकर सिर्फ ग्यारह सौ का पड़ेगा आपको। और ये आप एक बार देखें, अगर बताऊं आपको मैं, इसकी दिसंबर पंद्रह से लेकर जनवरी पाँच छः तक क्लासेस चल रही हैं। बेसिकली आपका पेपर जनवरी फर्स्ट वीक में हो जाएगा और ये क्लासेस तब तक चलेंगी। तो if you want, this is your chance कि वो लास्ट पुश, वो एक आखिरी धक्का जो चाहिए वो ये है। चलिए Current Affairs की शुरुआत करते हैं आज के। चाइना ने दुनिया के पहले चौथी पीढ़ी के परमाणु रिएक्टर का अनावरण किया। चौथी पीढ़ी का मतलब क्या होता है? फोर्थ जनरेशन, मतलब एडवांस होता है ना, जहाज ऐसे बनाया था पहले, फिर second generation, third generation, fourth generation. Rafale jet हम लेकर आए हैं, क्या जनरेशन के जेट हैं वो? पीडीएफ कहाँ मिलता है? ज्योति सोंकर इस क्लास के खत्म होने के बाद कमेंट्स में बताओ, शाबाश। रफाल जेट लाए थे ना हम, रफाल जेट कौन सी जनरेशन के हैं? फ्रांस से लाए थे बहुत पैसा खर्ची करके। तो रफाल जेट्स हैं 4.5 जनरेशन एयरक्राफ्ट, ध्यान रखना है। तो वैसे ही एडवांस्ड हो जाते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर, आओ पढ़ें। तो शिदाओ बे न्यूक्लियर प्लांट है जो ईस्टर्न शानडोंग प्रोविंस में, इसने अपना ऑपरेशन यानी कि इसने काम करना शुरू कर दिया है और एक बहुत ही अलग तरह का गैस कूल्ड न्यूक्लियर रिएक्टर है। तो ये डेवलपमेंट चाइना के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमने अभी कॉप 28 में क्या पढ़ा, दुनिया का सबसे बड़ा एमिशन करने वाली कंट्री कौन सी है? चाइना। फिर दूसरे नंबर पर यूएसए, तीसरे पर यूरोपियन यूनियन और चौथे पर आती है इंडिया। और ये काम करने के बाद बहुत ही ज्यादा फायदा होने वाला है चाइना को। तो शिदाओ बे प्लांट का रिएक्टर है, ये पड़ता है स्मॉल मॉड्यूलर रिएक्टर्स की कैटेगरी में। कहते हैं कि मोर देन 90% ऑफ द इस प्लांट का इक्विपमेंट है चाइना में बना है, जिससे पता लगता है कि भैया चाइना किसी की मदद के बिना भी रॉक कर रहा है। तो वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, दुनिया का चौथा फोर्थ जनरेशन न्यूक्लियर रिएक्टर कहाँ, शिदाओ बे में आया। चलिए आपसे एक क्वेश्चन पूछूं, जैसे कि हर कंट्री में ना राष्ट्रपति होता है, प्रधानमंत्री होता है, राइट? हर कंट्री में नहीं होता ऑब्वियसली, यूएसए में सिर्फ राष्ट्रपति है।
फिर हम बात करते हैं रशिया पर। रशिया में कह रहे सिर्फ सिर्फ राष्ट्रपति राष्ट्रपति ही है, नहीं, रशिया में प्रधानमंत्री भी है, वो तो आप लोगों को पता नहीं है उसके बारे में क्योंकि वो खबरों में नहीं आता। रशिया का प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन, उनके पीएम का नाम है मिखाइल मिशुस्तिन, उनके पीएम का नाम है मिखाइल मिशुस्तिन, ये हो जाता है इनके पीएम का नाम। वैसे ही चाइना की भी बात करें, चाइना में भी एक और बंदा है, प्रेसिडेंट हो जाते हैं शी जिनपिंग और प्रीमियर है इनके ली कियांग। अब जी ट्वेंटी हुआ था तो शी जिनपिंग तो आया नहीं था, तो उसकी जगह कौन भेजा था चाइना ने? अपने प्रीमियर को भेजा था, यानी कि ली कियांग को भेजा था। और कैपिटल आप सभी के सामने हो जाती है बीजिंग। चलिए अगला, तो कॉप 28 बेटा खत्म हो गया जी। यहां पर यूएई कंसेंसस रीच हुआ है फॉर नेट जीरो बाय 2050। हमने पढ़ लिया कि कॉप 29 कहां पर हो रहा है, बाकू अजरबैजान में। अब थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं कि भैया क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीजें हुई हैं कॉप 28 के वक्त, क्योंकि आपको पता है यूएई ने पैसे फेंक फेंक कर मारे हैं लोगों के मुंह पर, तो बात करनी पड़ेगी। आओ, तो दुबई में जो देश थे एक लैंडमार्क अग्रीमेंट पर आए हैं जिसका नाम रखा है इन्होंने यूएई सेंसस। कहते हैं कि 2050 तक हमको नेट जीरो अचीव कर लेना है कि भैया पॉल्यूशन फॉसिल फ्यूल से हम तेल यूज नहीं करेंगे। एक सौ अट्ठानवे पार्टिसिपेटिंग पार्टीज ने बोला कि एजेंडा रखा कि हर साल सिर्फ अपनी धरती है उसको 1.5 डिग्री सेल्सियस के अंदर अंदर ही गर्म करेंगे। इसके अगर बाहर जा रहे हैं यानी कि क्लाइमेट चेंज और जल्दी हो रहा है। क्लाइमेट चेंज का एग्जाम्पल, ठंड कितने दिन की रह गई है? सिर्फ 2 महीने की तो ठंड आती है अब, दिसंबर और जनवरी। छोटे होते याद करो, इवन I remember अक्टूबर से लेकर मार्च तक ठंड खींचती थी और अब सिर्फ दिसंबर और जनवरी की ठंड रह गई है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, 1.5 डिग्री सेल्सियस इन्होंने डिसाइड किया है। कॉप 28 में बहुत ही बड़ा 85 बिलियन डॉलर की फंडिंग हो गई है क्लाइमेट एक्शन के लिए। मतलब कि यूएई ने एक फंड लॉन्च किया था, 30 बिलियन डॉलर तो वही है, लेकिन बाकी कंट्रीज ने भी इसमें पैसा बहुत सारा इन्वेस्ट किया कि भैया क्लाइमेट के अगेंस्ट एक्शन बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है और इसके लिए 85 बिलियन डॉलर की फंडिंग आ गई है कॉप 28 एट में। आओ, हाँ, और यहाँ पर क्लाइमेट चैंपियंस अवार्ड भी दिए गए हैं। ये रिवाइज कर रहे हैं हम पुराना क्योंकि क्वेश्चन बन सकते हैं। यहाँ पर क्लाइमेट चैंपियन Awards भी दिए गए थे। किस किस को दिए थे? मेक्सिको के मिशेल जराटे पैलोमैक को और कीनिया के सेबेस्टियन मोवारा को। ये हमने पढ़ा था, आपको याद होना चाहिए इसके बारे में। फिर यहाँ पर यूएस यूएई ने 30 बिलियन डॉलर का एक क्लाइमेट इन्वेस्टमेंट फंड भी लॉन्च किया था और फंड का नाम क्या रखा था? अल्टेरा, राइट। क्या नाम रखा था फंड का? अल्टेरा नाम रखा था। वही बात है कि जब लोग बोल रहे थे कि भैया तो सबसे ज्यादा तुम कह रहे हो धरती गर्म हो रही है, पॉल्यूशन हो रहा है, तेल तो तुम ही बना रहे हो, तो उन्होंने बोला कि ठीक है ना, क्या हो गया, लो पैसे लो, तुम, तुम कर दो कुछ इसके बारे में। तो वो काम किया इन्होंने 30 बिलियन डॉलर का। और इसके चेयरमैन किसे बनाया? जो कॉप 28 का प्रेसिडेंट है। हाँ, इसका, अ, जो कॉप 28 का प्रेसिडेंट है उसे इसका चेयरमैन बना दिया सुल्तान अल जबर को, और सीईओ बना है माजिद अल सुवैदी, वेरी इंपॉर्टेंट। फिर हमने यूएई के बारे में बात करी थी, इनके प्राइम मिनिस्टर कौन? मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम, और प्रेसिडेंट कौन है? मोहम्मद बिन जायद अल नहयान। कैपिटल अबू धाबी और करेंसी यूएई का दिरहम। फिर हमने पढ़ा था इन्होंने दुनिया का सबसे ऊंचा सोलर टावर भी बना दिया था, राइट। इन्होंने दुनिया का सबसे ऊंचा सोलर टावर बना दिया था। उससे पहले इन्होंने वर्ल्ड का largest single site solar power plant भी लगाया था कि भैया एक ही जगह पर बहुत सारे सोलर, सोलर पैनल लगा दिए, उसे बनाया था। तो यूएई ने दुनिया का सबसे बड़ा largest single site solar power plant भी बनाया था, कॉप 28 से पहले ही खड़ा कर दिया था, जो कि कहां पर है? अ, अ, Al Dhafra solar photovoltaic independent power project है इस नाम से। तो वेरी इंपॉर्टेंट चीजें सारी की सारी। फिर हमने पढ़ा था कि दुनिया का सबसे बड़ा सोलर प्लांट कहां पर है, वो इंडिया में है। कहां पर? थार डेजर्ट में, जोधपुर में, भाडला सोलर पार्क के नाम से। और अभी दो तीन दिन पहले हम पढ़ के हटे हैं क्या, दुनिया का सबसे ऊंचा सोलर टावर भी इन्होंने लगा दिया है। तो मतलब काफी सारे इंपॉर्टेंट Current Affairs हो गए यूएई के हिसाब से। सब पहला पहला, अ, सिंगल साइट पर सोलर पार्क लगा हुआ, सबसे ऊंचा सोलर टावर, फंड का नाम क्या है, कितने देश आए थे, कितना टारगेट रखा, क्लाइमेट चैंपियंस किसको दिया गया अवार्ड। तो रिवीजन करवानी ज़रूरी थी, तो ध्यान रखें इसका। प्रियंका डेली 6:45 एम पर क्लास होती है और 6:47, 48, 50 तक स्टार्ट हो जाती है। इसी बात पर लाइक कर दो एक बार, पूरा का पूरा कॉप 28 हमने रिवाइज कर लिया है, क्वेश्चंस ढेर सारे बनते हैं। चलिए अगला, अरे अच्छा तो हाँ जी, तेलंगाना इंट-, तेलंगाना ने इंट्रोड्यूस किया free bus travel for women and transgender individuals. तो तेलंगाना के आपको पता है नए नए मुख्यमंत्री बने हैं, क्या नाम है उनका? कांग्रेस के रेवंत रेड्डी। तेलंगाना के सेकंड मुख्यमंत्री रेवंत रेड्डी। तो आओ पढ़े इनके बारे। तो तेलंगाना ने लॉन्च किया जी द महालक्ष्मी स्कीम। इसके तहत ये कह रहे कांग्रेस पार्टी ने अपने मैनिफेस्टो में ही डाला हुआ था कि हमें जिता दो, हम ये कर देंगे। तो इसके तहत कह रहे औरतें हैं, लड़कियां हैं, जो ट्रांसजेंडर पर्सन्स हैं, इन सभी को मुफ्त का बस ट्रेवल दिया जा रहा है। ये कौन है, कोई जानता है? ये कौन है? हरे कोट में जो लड़की बैठी हुई है, हाथ में आधार कार्ड जैसा कुछ पकड़ा हुआ है, ये कौन है? Who is she? ये है बॉक्सर निखत जरीन। ध्यान रखें, she is boxer Nikhat Zareen. दो साल लगातार वर्ल्ड चैंपियन है बॉक्सिंग में। पिछले साल टर्की में जीती थी, इस साल ये इंडिया में हुआ था, दिल्ली में, वहां पर जीती है। तो ध्यान रखें, निखत जरीन है, she belongs to Telangana only. तो आओ, तो पहले प्राइमरी फोकस किस पर है कि भैया फ्री ट्रैवल देंगे लड़कियों को, औरतों को, ट्रांसजेंडर लोगों को in the state run Palle Velugu and express buses जो कि Telangana state road transport corporation को ऑपरेट करती है, लेकिन within the state of Telangana only. ऐसा नहीं तेलंगाना से आंध्र प्रदेश चला गया, तेलंगाना से छत्तीसगढ़ चला गया, तब नहीं, तेलंगाना से ओडिशा नहीं, ओनली इन तेलंगाना तेलंगाना ये फ्री की जाएगी। तो आओ इसके बारे एक दो बातें कर लें। हमने अभी अभी पढ़ा रिसेंटली तेलंगाना के नए सीएम कौन बने हैं? रेवंत रेड्डी। कौन बने हैं तेलंगाना के नए सीएम? रेवंत रेड्डी बने हैं। और इन्होंने किसे रिप्लेस किया है? के चंद्रशेखर राव यानी कि केसीआर। इसकी पार्टी थी बीआरएस यानी कि भारत राष्ट्र समिति, इसकी पार्टी है इंडियन नेशनल कांग्रेस। और ये थे तेलंगाना के पहले सीएम और ये बने हैं तेलंगाना के दूसरे सीएम। और मैंने बताया था इनको जो ओथ है, इनको गवर्नर ओथ दिलवाता है। और गवर्नर कौन है यहाँ का? तमिलिसई सुंदरराजन, सुंदरराजन, सुंदरराजन। तो ये भी चीजें ध्यान में रखेंगे, बहुत बार हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, लेकिन वही बात है रिवीजन का तो ऐसा है जितना करो उतना कम। चलिए अगला, अब एक और स्टेट से आया तो अरविंद केजरीवाल और पंजाब के मुख्यमंत्री ने इनिशिएट करी एक scheme for door step services. अब जैसे आपको पता होगा, अगर आप करंट अफेयर रेगुलर पढ़ रहे हैं, अभी थोड़े टाइम पहले महाराष्ट्र ने भी शुरू किया था कि सरकार आपके द्वार की तरह। दिल्ली ने पहले से किया हुआ कि हम आपके घर पे सर्विसेज दिया करेंगे कि आपको आधार कार्ड में अपडेट करवाना है, आपको पैन कार्ड अप्लाई करना है, आपको कोई अपना कास्ट सर्टिफिकेट अपडेट करवाना है, ऐसी कुछ चीज़ें। तो वो पंजाब में भी शुरू कर दिया है। तो ये बहुत ही बड़ा इवेंट करके दोनों ने लॉन्च किया। तो पंजाब के सीएम भगवंत मान और आम आदमी पार्टी के जो नेशनल लीडर और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, इन्होंने लॉन्च किया भगवंत मान सरकार तुहाडे द्वार स्कीम लुधियाना से। इससे क्या होगा, 43 एसेंशियल गवर्नमेंट सर्विसेज आपके घर तक आ जाएंगी। यार ये काम अच्छे लगते हैं मेरे को इन लोगों के ना यार। अब दिल्ली में अगर आप आ रहे हो ना, मैं मजाक वाली बात नहीं कर रहा, टीवी में कुछ भी चल रहा है, पॉलिटिक्स में कुछ भी चल रहा है, बट बिलीव मी, दिल्ली आओ, हॉस्पिटल में जाकर देखो, भरे पड़े हैं हॉस्पिटल, क्योंकि सरकारी हॉस्पिटल हैं जो दिल्ली सरकार के, एक रुपया आपसे पर्ची नहीं ली जाती, एक रुपया आपसे डॉक्टर नहीं लेता, एक रुपया आपसे दवाई तक का नहीं लिया जाता। अब एक आदमी को क्या चाहिए, क्या चाहिए? पैसे बचे ना उसके, यहां पर बच रहे हैं। बिजली का बिल 200 यूनिट से नीचे भैया बिजली का बिल नहीं आता आपका, क्या चाहता है? और आदमी टैक्स क्यों भरता है? तो बाहर कुछ भी है, बाहर आपको कुछ भी पिक्चर दिख रही है, आप किसी भी स्टेट में रह रहे हैं, आप किसी भी पार्टी को फॉलो कर रहे हैं, लेकिन जो काम दिल्ली में हुआ है ना वो दिखता है। लोग ना गालियां देंगे और फिर वही लोग ना हॉस्पिटल में जाकर वो इलाज भी करवाएंगे। मैं आम आदमी पार्टी का वो कुछ नहीं, फैन नहीं हूं, मैं किसी पार्टी को नहीं करता, क्योंकि सभी एक जैसे हैं, कभी भी पलट सकते हैं, किसी का कुछ नहीं पता, लेकिन काम अच्छा किया है, देखो यार काम अच्छा किया है। तो जहां पर अच्छा काम होना वहां पर प्रशंसा करनी बनती है। तो आओ, तो ये हो गया, आओ पढ़ते हैं और इनके बारे में।
तो मान और केजरीवाल ने उद्घाटन किए मोबाइल सहायक। ऐसे कुछ लड़के हैं, ये मोटरसाइकिल पर बैठे हुए हैं, पीले पीले इनको कपड़े पहना दिए, यहाँ पर पंजाब का नक्शा और अंदर अपनी फोटो लगवा दी भगवंत मान ने, पंजाब के मुख्यमंत्री ने। तो ये लोग जाया करेंगे, घर घर जाएंगे और 43 सर्विसेज हैं, ये 43 सर्विसेज हैं जो घर घर पहुंचेंगी। नेक्स्ट पीएम केजरीवाल, <laughs> कंट्रोल पावा कंट्रोल <laughs> इतनी जल्दी ऐसे थोड़ी पीएम बन जाते हैं। चलो अब पंजाब के बारे में बात करें तो सीएम का नाम आपको पता है कौन है, भगवंत मान है। इनको फिर वही बात है हमेशा की बात तरह, इनका ओथ कौन दिलवाता है, इनका गवर्नर कौन है, गवर्नर का नाम हो जाता है इनका बनवारी लाल पुरोहित। गवर्नर का नाम क्या है, बनवारी लाल पुरोहित। कैपिटल आप सभी को पता है चंडीगढ़ है, लेकिन चंडीगढ़ एक और स्टेट की कैपिटल जिसे कहा जाता है हरियाणा। हरियाणा के अभी तो मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर, अगले साल इलेक्शन है तो देखते हैं। अ, हरियाणा के मेरे को गवर्नर का नाम बता दो तो मजा आ जाएगा। हरियाणा के मुझे गवर्नर का नाम बता दीजिए एक बार, मजा आ जाएगा। एनी आइडिया? बेटा पढ़ लेना, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं देख रहा हूं आप सभी के सीएम गवर्नर बहुत हिले हुए हैं। पेपर में सिर्फ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के प्रेसिडेंट का, चेयरमैन का, एमडी का नाम नहीं आएगा, ये भी चीजें आएंगी। निकलो थोड़ा सा बाहर, शक्तिकांत साहब से बाहर थोड़ा सा, तबलेश पांडे है ना, उन सभी से थोड़ा सा बाहर आना जरूरी है। पेपर में ये भी क्वेश्चन आएगा। अगर बैंकिंग का एक क्वेश्चन एक नंबर का है तो इसका क्वेश्चन भी एक नंबर का है। अगर मैथ्स का एक नंबर का आएगा, इसका तो बल्कि ज्यादा का आता है यार। <laughs> तो ध्यान रखो इसका, बंदारू दत्तात्रेय, बंदारू दत्तात्रेय, ध्यान रखें बेटा, ये गड़बड़ मत करना। बहुत सारे बच्चे हैं जो साल दर साल ना फेलियर ले लेते हैं कि हाँ यार तो क्या हो गया, अगले साल दे देंगे पेपर, अगले साल दे देंगे पेपर, फिर एज हो जाती है। बी वेरी फोकस्ड। पेपर आपका मेंस में बहुत ही सीधी सी बात है, Current Affairs ही आपको कट ऑफ से दूर लेकर जाएगा। Current Affairs ही आपको जो आपकी सीट को सेव करके रखेगा। ये मेरी बात समझ लो, अभी समझ लो, नहीं तो अगले साल। सीएम तो पता है, गवर्नर याद नहीं रहते, बहुत ही सीख है। नेहा टेंशन मत लो, अगर रेगुलर आ रहे हो तो मेरी जिम्मेवारी है, मैं याद करवा दूंगा। चलिए अगला चलते हैं। चलो बेटा अगला, हाँ, तमिलनाडु के एक आइकन है, तमिलनाडु का तमिल आइकन है एक, उनका नाम है थिरुवल्लूर। इनके स्टैचू का उद्घाटन किया गया फ्रांस में, और बहुत ही बड़ी चीज है यार। सोचो, जस्ट इमेजिन, इंडिया में यूएसए के किसी का, उनका कोई सेंट वगैरह है, मेरे को नाम नहीं दिमाग में आ रहा, उसका स्टैचू हो जाता है यहाँ पर उद्घाटन, कितनी गालियां पड़ रही होती ना कि क्या कर दिया अपने वालों को, तुम कुछ नहीं करते। लेकिन तमिल एक आइकन थिरुवल्लूर का स्टैचू फ्रांस में किया है, तो सोचो मतलब हमारे लिए कितनी गर्व की बात है, सीधी सी बात है यार। आओ पढ़ते हैं। तो एक सिग्निफिकेंट कल्चरल माइलस्टोन हुआ है फ्रेंच के एक टाउन में जिसका नाम है सरगी। यहाँ पर उद्घाटन हुआ एक स्टैचू का थिरुवल्लूर के, जो कि बहुत ही बड़े एक कल्चरल आइकॉन है कि इनके तमिल लोगों के, तमिलियंस के बहुत ही बड़े एक आइकॉन है। तो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं जो सुब्रमण्यम जयशंकर जी, इन्होंने बताया था कि ये थिरुवल्लूर के स्टैचू के बारे जो बात है, ये प्रधानमंत्री मोदी जी जब बैस्टिल डे सेलिब्रेशन में गए थे जुलाई में, तब बातचीत हुई थी। अब बैस्टिल डे क्या है? तो हर साल 14 जुलाई को फ्रांस में बहुत ही बड़ा एक इवेंट होता है। वहां पर कहा जाता है बैस्टिल एक जेल का नाम हुआ करता था। तो एक दिन लोगों ने उस जेल के ऊपर धावा बोल दिया और कहा जाता है कि 14 जुलाई पता नहीं कौन से साल से, उसके बाद से वहां पर एक क्रांति आई, जिसको आपने पढ़ा भी होगा शायद स्कूल में, फ्रेंच रेवोल्यूशन शुरुआत हुआ। तो वो बैस्टिल की जेल से ही शुरुआत हुआ और जिस दिन वो कांड हुआ था उसे ये बैस्टिल डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। तो उसके लिए मोदी जी को वहां पर इनवाइट किया गया था एज गेस्ट, तो मोदी जी गए थे वहां पर और साथ ही भारत की तरफ से पंजाब रेजिमेंट भी वहां पर गया था परेड करने। तो ये चीज़ों को भी ध्यान में रखेंगे और एक बार वीडियो को लाइक भी कर देंगे। 107 बैठे हो, 100 लाइक तो हो ही सकते हैं, ठीक है, इसको भी ध्यान रखेंगे। तो कौन सा रेजिमेंट गया था वहां पर परेड करने? पंजाब रेजिमेंट गया था परेड करने। कहां पर? फ्रांस में। कब? बैस्टिल डे। बैस्टिल की फुल फॉर्म देख लो, कब? जुलाई 14 को, ठीक है। चलो, तो थिरुवल्लूर कौन है? इनको कॉमनली वल्लुवर के नाम से कहा जाता है। ये एक इंडियन पोएट थे, एक फिलोसोफर थे और इनको माना जाता है कि इन्होंने तिरुकुरल को लिखा था। एक कंपाइलेशन है, आओ हम हिंदी में अगर पढ़े, एक प्रख्यात भारतीय कवि और दार्शनिक के रूप में खड़े थे जो नैतिकता, राजनीतिक और आर्थिक विषयों और प्रेम को संबोधित करने के वाले दोहों के संकलन तिरुक्कुआ के लेखन के लिए प्रसिद्ध थे। तो ये है बेटा बात, very big author, very big poet, जो कि पॉलिटिकल और इकोनॉमिक सब्जेक्ट्स के ऊपर लिखते थे। और तिरुक्कुरल जो है ये बहुत ही फेमस चीज है। पेपर में आपके इस बार आया था, IBPS PO mains की बात करूं, कोई पॉटरी आई थी, I don't remember pottery के एग्जैक्ट नाम, वो जी ट्वेंटी में खबरों में आई थी, तो उसका जवाब था मणिपुर। वैसे अगर पेपर में आ जाना है कि तिरुक्कुरल को किसने लिखा है, तो ये मत समझना कि बैंक का लेवल एसएससी का हो गया, नहीं, बैंक का लेवल बैंक का ही है। तो हाँ, फ्रांस के बारे में बात कर लें अब थोड़ी बहुत। फ्रांस के कैपिटल सभी बच्चे बच्चे को पता है, पेरिस है। फ्रांस के प्रेसिडेंट का नाम मोदी जी के गुड फ्रेंड इमैनुअल मैक्रॉन। फटाफट फ्रांस के प्रधानमंत्री का नाम लिख दो यहां पर। प्रेसिडेंट मैंने लिख दिया इमैनुअल मैक्रॉन, इमैनुअल मैक्रॉन। प्रधानमंत्री कौन है? अरे एक तो बता दो, वही बात है ना, रेगुलर हम आएंगे नहीं, फिर गगन सर सवाल पूछेंगे, फिर हम हमको लगेगा तो बहुत पढ़ना पड़ रहा है, फिर हम क्लास ही छोड़ के चले जाएंगे। वेरी गुड, तो इसका जवाब है बेटा एलिजाबेथ ऑसबॉर्न। कराया भी था अभी थोड़े दिन पहले आपको, जब बताया था मैंने कि दो इंडियंस को फ्रांस की सरकार ने ऑनर किया है, कौन से इंडियन थे वो? एक थी डॉक्टर अर्शिया सतर, जब मैंने बोला था कि ये बूढ़ी सारा अली खान नहीं लग रही, और एक इसरो की साइंटिस्ट थी जो ललित अंबिका, याद है कुछ? डॉक्टर अर्शिया सतर एक ट्रांसलेटर थी, लेकिन नहीं, फिर पढ़ेंगे थोड़ी हम, डंडा दे दो सर हमको, है ना? मजाक वाली बात नहीं, मजा आता ना, मतलब ऐसे ना वर्चुअली हाथ करो ठश, हाथ करो ठश। तो बेटा याद करनी पड़ेगी चीजें, और ये सारी चीजें ना देखो बैठ के रटने से नहीं होंगी, रेगुलर जब रीडिंग में चीजें आएंगी ना तब होंगी। तभी मैं बोल रहा हूँ डेली अगर 6:45 AM पर दर्शन दे रहे हो बेटा, मेरी जिम्मेवारी, मेरी जिम्मेवारी, बट आना तो आपको पड़ेगा ना अब, है ना। चलो चलिए आगे चलते हैं हम। हाँ, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। गवर्नमेंट ने उद्घाटन किया मेरा गांव मेरी धरोहर project to document village heritage. अब देखो इंडिया को हम बोल रहे हैं जितना भी हम मॉडर्नाइज कर लें, इंडिया को हम जितना भी मॉडर्नाइज कर लें, लेकिन गांव जो है वो इंडिया की एक एसेंस रहेंगे, इंडिया की एक आत्मा, इंडिया की एक रूह है, वो गांव है। तो इनकी जो धरोहर है उसको बना के रखना ज़रूरी है। तो इसके लिए एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया सरकार ने, मेरा गांव मेरी धरोहर। आओ पढ़ते हैं। तो हमारे जो कल्चर मिनिस्टर, हमारे जो टूरिज्म मिनिस्टर हैं जी किशन रेड्डी साहब, इन्होंने उद्घाटन किया मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोजेक्ट का। एक बहुत ही बड़ा की एलिमेंट है national mission on cultural mapping का। इससे क्या होगा कि हम बताएंगे इंडिया में कि कैसे कल्चरल डाइवर्सिटी है। अगर हम जम्मू कश्मीर से शुरू हुए तो वहाँ पर गांव में अलग अलग ट्रेडिशन है, अलग अलग तरह के घर बने हुए हैं। नीचे को आए हिमाचल में अलग हैं, पंजाब आए अलग हैं, हरियाणा आए अलग हैं, यूपी आए अलग हैं। तो इंडिया की जो डाइवर्सिटी है उसे दिखाया जाएगा इस मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोजेक्ट के तहत। तो इसे कौन कौन कर रहा है? एक तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर कर रही है, यानी कि जी किशन रेड्डी साहब की मिनिस्ट्री। साथ में देखो ये Indira Gandhi National Centre for Arts, ये दोनों मिलकर इस जो मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोजेक्ट है इसको चला रहे हैं। आगे चलो, तो एक वेब पोर्टल भी बना दिया मेरा गांव मेरी धरोहर का। इससे करेंगे क्या? कह रहे जी वहां के लोगों की जो लाइफ है, वहां की जो हिस्ट्री रही है, वहां का जो लोगों का रहने का ढंग है, उस सभी को दिखाया जाएगा। एक जैसे कि मान लो कि टूरिस्ट आ रहा है बाहर से, उसे भी आपने अगर नोटिस किया हो, अभी अवार्ड देने लगे हैं कि बेस्ट टूरिज्म विलेज कौन सा था। वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन ने भी दिया था, याद है गुजरात का ढोडो गांव। फिर इंडिया में मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने अपना दिया था, पंजाब का नवा पिंड सरदारा गांव। तो ये सभी क्यों दिए जा रहे हैं कि भैया गांव को भी प्रमोट करते हैं ना यार, हम गांव को शहर बनाने में क्यों लगे हैं? गांव का अपना मजा है, गांव का अपना मजा है। अब जब आ, क्या कहते हैं, बॉलीवुड मूवीज में जब उनको गांव दिखाना होता है वो कहां पर जाते हैं? उनको कहीं का भी गांव दिखाना, उन्होंने चुप करके आंखें बंद करके उनको चले जाना है पंजाब में कहीं किसी खेत में, है देश मेरे, वो कौन सा गाना है वो, सरसों के खेत होंगे, बीच में टूटी सी सड़क होगी और उसमें लड़कियां भाग रही होंगी ऐसे दुपट्टा लेकर। अब ऐसे थोड़ी भागता है कोई। <laughs> इतने वेले है लोग कि पंद्रह बीस लड़कियां ऐसे दुपट्टा लेके भाग रही हैं और पंद्रह बीस लड़के वहां पर ऐसे नाच रहे हैं। ऐसे होता नहीं है ना, लेकिन दिखाया जाता है क्योंकि वो गांव का मजा अपना है, वो अपना मजा है गांव का, सीधी सी बात। तो उसके लिए तो इसके तहत बोला कि गांव के जो आर्ट एंड क्राफ्ट है, उनका जो आ, क्या कहते हैं एनवायरनमेंट बनाया हुआ है, वो सभी चीजें बचा कर रखनी है इस मेरा गांव मेरी धरोहर के तहत। तो आओ, तो इस प्रोग्राम को कल्चर मिनिस्ट्री ने वैसे 2017 में लॉन्च कर दिया था, लेकिन 2021 में से Indira Gandhi National Centre for Arts को सौंप दिया, क्योंकि तब से कुछ हो ही नहीं रहा था, लॉन्च करके छोड़ दिया था इन्होंने। इनका एम है कि पूरे भारत के साढ़े छह लाख गांव को कवर करना है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही खूबसूरत सा प्रोजेक्ट है मेरा गांव मेरी धरोहर, अपने गांव को बनाओ फेमस। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर कर रही है इसको। कौन है minister of culture? G Kishan Reddy, very important. अगला आते हैं, इटली ने जीत लिया Admirals Cup 2023 at Indian Naval Academy Kerala. अब ये एडमायरल कप क्या होता है? एक बहुत ही बड़ा इंटरनेशनल कप होता है जो हमारी नेवी करवाती है, इंडियन नेवल एकेडमी करवाती है। किसमें होता है? इसमें सेलिंग करते हैं। बोलेंगे सेलिंग क्या होता है? ये होता है वीडियो, वीडियो देखो आप, ये होती है इस तरह की कुछ रेस होती है, सभी के पास ऐसी ऐसी किश्तियां होती हैं टेढ़ी टेढ़ी, और आपको ही भगानी होती है। तो टोटल 43 एस्पायरेंट्स आए थे इस साल। इसको कहा जाता है लेजर रेडियल बोट्स। इनको क्या कहा जाता है? Laser radial boats. तो इसकी रेस हुई थी कुछ, और इसमें टॉप किसने किया है? इसमें टॉप किया है इटली ने। तो इटली के, हाँ, तो बारहवां एडिशन हुआ है एडमायरल कप का, तो इसमें इटली जीत चुकी है। तो आओ इसके बारे में पढ़ें। तो ये है वन टू थ्री। पहले आए हैं इटली के, बहुत खतरनाक से नाम, दूसरे नंबर पर भारत है और तीसरे नंबर पर यूके और जर्मनी है, इकट्ठे हैं दोनों। तीसरे नंबर पर यूके और जर्मनी है। देश मेरा रंगीला रंगीला। हाँ जी, एक बार वीडियो को लाइक क्यों नहीं, सौ लाइक भी नहीं कर रहे यार हम, क्या इतना बुरा हूं मैं माँ? <laughs> लाइक कर दिया करो। चलो ठीक है, तो ट्वेल्थ एडिशन था, इटली फर्स्ट है, इंडिया सेकंड है, यूके और जर्मनी थर्ड है। ये थे टीम टूर्नामेंट। फिर इन्होंने इंडिविजुअल टूर्नामेंट भी किए थे, तो उसमें भी Russia first, Italy second, India third. फिर लड़कियों में UK first, Indonesia second, India third. इसको याद मत करना, आपके लिए नॉलेज के लिए दे दिया मैंने, इसको पढ़ लेना कि वन टू थ्री कौन आया है। नाम क्या है? एडमायरल्स कप है। टोटल तेरह टीमें आई थी और ये था बारहवां एडिशन। हुआ कहां पर? हेडक्वार्टर है जहां पर इनका, at Coolam beach Indian naval academy Ezhimala कहां पड़ता है ये? केरला में बंद पड़ता है, ठीक है। कहां पड़ता है ये? केरला में पड़ता है। चलिए अब इंडियन नेवल एकेडमी के बारे में बातें जरूरी हो जाएंगी। 1969 में बना था ये। कमांडेंट हो जाते हैं इसके वाइस एडमिरल पुनीत कुमार बहल और headquartered in Kerala India. Very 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 important. अगली बार जब आईएनए का नाम सुने तो इंडियन नेशनल आर्मी के साथ साथ इंडियन नेवल एकेडमी भी है। हाँ मुझे पता है आपके दिमाग में कुछ और आ रहा है कि सर ये आईएनए तो सर देहरादून में नहीं है। नहीं, वो आईएमए है, वो इंडियन मिलिट्री एकेडमी है, वो देहरादून वाली है जहां पर लक्ष्य मूवी की शूटिंग हुई है, वो वाली। ये इंडियन नेवल एकेडमी है, दोनों में कंफ्यूजन मत करो, है ना। चलिए अगला, हाँ बहुत बड़ा करंट अफेयर है, तो अभी नॉमिनेट हुए हैं तो बट पेपर में, हमारे पेपर से पहले वैसे रिजल्ट तो आ जाएगा इनका, बट फिर भी तो दोस्तों दो बैडमिंटन खिलाड़ी हैं, इस पूरा साल आग लगाई है उन्होंने, सात्विक साईराज एंड चिराग शेट्टी। तो इन दोनों ने इस पूरे साल में कह रहे हैं कि छह फाइनल जीते हैं, खेले हैं, जिसमें से पांच जीत लिए हैं। Asian game, Asian championship, Swiss open, Indonesia open, Korea open ये जीते हैं और चाइना मास्टर्स में सेकंड आए थे। तो इनको देश के सबसे बड़े अवार्ड स्पोर्ट्स के लिए इससे ऊपर कुछ नहीं आता, खेल रत्न अवार्ड के लिए इनको नॉमिनेट किया गया है, खेल रत्न पुरस्कार। अब खेल रत्न पुरस्कार के बारे में हम बातें करेंगे कल, ठीक है। खेल रत्न पुरस्कार के बारे में डिटेल में हम बातें करेंगे कल, आज क्योंकि टाइम बहुत ज्यादा हो गया। अब करते हैं बेटा परसों के वन लाइनर फॉर्म की रिवीजन। बेटा रिवीजन मेरे क्लास में मस्ट है, क्योंकि बेटा वही है चीज जो आपको याद रहेगी, तभी तो गोला भरोगे काला, नहीं तो कैसे भरोगे। तो चलो एक बार फिर से रिवीजन करते हैं परसों के करंट अफेयर की रिवीजन। तो पहला, भजन लाल शर्मा जी बन चुके हैं राजस्थान के मुख्यमंत्री, पहली बार खड़े हुए और पहली बार ही जीत, सॉरी पहली बार एमएलए बने और पहली बार में ही बन गए ये मुख्यमंत्री, फोर्टीन सीएम बने हैं। अगला, नमो ड्रोन दीदी स्कीम, इसमें वुमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को ड्रोन मुहैया कराए जाते हैं। कितनों की हेल्प की जाएगी? पंद्रह हजार सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की मदद की जाएगी, अस्सी परसेंट तक का सब्सिडी दी जाएगी, अप टू आठ लाख रुपए। अगला, इंडिया और वियतनाम की आर्मी ने स्टार्ट करी एक्सरसाइज जिसका नाम है विनबैक्स 23। कहां पर करी? वियतनाम की कैपिटल हनोई में शुरू करी। नेक्स्ट, और दुनिया में सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंशियल लीडर्स की लिस्ट निकाली थी एक अमेरिकन कंपनी है मॉर्निंग कंसल्ट ने। उनके अकॉर्डिंग सबसे टॉप पर है प्रधानमंत्री भारत के, दूसरे पर मैक्सिको के, तीसरे पर स्विट्जरलैंड के। नेक्स्ट, रामनाथ कोविंद जी ने प्रधानमंत्री मोदी जी की स्पीचों की एक किताब को लॉन्च किया है, उसका नाम है नए भारत का संवेद। अगला, और रणवीर सिंह को एक बहुत ही प्रेस्टिजियस ऑनर दिया गया एक हॉलीवुड स्टार शैरन स्टोन के द्वारा, कहां पर? Red Sea international film festival जो हुआ था सऊदी अरेबिया में।
अगला, और मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के नए चीफ बन चुके हैं राजीव आनंद साहब, इन्होंने रिप्लेस किया अनलजीत सिंह जी को। अगला, और कॉप 28 बारे आज हमने बात करी, अब कॉप 29 हो रहा है अजरबैजान, कहां पर? बाकू में। अजरबैजान में कहां पर? बाकू में। नेक्स्ट, और यूपी के एक बहुत ही फेमस राइटर हैं, हिंदी लेखिका हैं, यादें यादें और यादों के लिए इनको थर्टी थर्ड व्यास सम्मान दिया गया, जो कि सिर्फ हिंदी में लिखे वाले लेखकों को दिया जाता है। चार लाख रुपए इनको प्राइज मनी मिलेगा। देगा कौन? के के बिरला फाउंडेशन, सरकारी अवार्ड नहीं है ये। अगला, और यूनाइटेड नेशन पीस कीपिंग ने दस सालों बाद माली से अपना को बाहर कर लिया कि भैया हमसे वहां पर शांति नहीं हो रही, अपना अपना देख लो आप जैसे करना है। तो माली साउथ साउथ अफ्रीका नहीं, अफ्रीका में पड़ता है। तो दोस्तों ये थी class. Question of the day ले लीजिए, फिर इसके बारे में बात बताता हूं। क्वेश्चन ऑफ द डे क्या होता है बेटा, आपको इस क्लास के खत्म होने के बाद जब साथ साथ अभी पांच मिनट में कमेंट्स शो हो जाएंगे, वहां पर आपको जवाब देना होता है, ठीक है। ओह हम्म अभी रिसेंटली हमने बोंगो सागर नाम की एक्सरसाइज की है, बोंगो सागर नाम की एक्सरसाइज की है, ठीक है जी। आपको बताना है किसके साथ की है, किसके साथ की है और कौन सा एडिशन है, किसके साथ की है और कौन सा संस्करण है, ये आपको चीज बतानी है, अभी नहीं कमेंट्स के अंदर, ठीक है। चलिए, और अब SBI क्लर्क के बारे में जो बेटा तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही बढ़िया चांस है। आज से ये बैच स्टार्ट हो रहा है इंग्लिश, रीजनिंग और क्वांट का। इसमें आपको फास्ट ट्रैक रिवीजन कराई जाएगी। आपकी ये क्लासेस चार से पाँच जनवरी तक चलेंगी। उसमें बस अगर आपको किसी भी तरह की कंफ्यूजन है कि सर लास्ट डेज में करना कैसे है, आप नए हैं, आपको समझ नहीं आ रहा कि सर रिवीजन करनी है, सर टेस्ट देना है, कंसेप्ट क्लियर करने हैं, अब करना क्या है, तो आखिरी के लिए आपके लिए बहुत ही बढ़िया पुश है ये। ये पूरा आपको मैं टाइम टेबल दिखा देता हूँ। पहले इसका प्राइस देख लो, वाई थ्री एट थ्री लगाने के बाद ग्यारह सौ है, वैसे तो आपके सामने बहुत महंगा है। ऐसा कुछ टाइम टेबल है इसका। ये है रीजनिंग का साढ़े चार से साढ़े पांच शाम को पूरा टाइम टेबल बना हुआ है, जनवरी दो तक आपकी क्लासेस हैं ये। फिर ये है मैथ्स का, ये पंद्रह दिसंबर से शुरू हो रहा है, ये भी पूरा बहुत बढ़िया आपका टाइम टेबल बना है। और फिर ये है इंग्लिश का जो कि आठ से स्टार्ट है और जनवरी पांच तक जाएगा। तो अगर तैयारी करनी है SBI क्लर्क में कि गुंजाइश लगती है कि यार सर लास्ट में सर कुछ हो ना जाए, क्योंकि देखो धक धक तो होता है, धक धक तो हो रेला होगा, अभी से हो रेला होगा, अभी नहीं हो रहा तो पेपर से पहले तो होगा ही होगा। तो उससे निकलना है, उससे बाहर आना है, तो ये आपके लिए बहुत ही बढ़िया चांस है। इसका जो लिंक है मैं कमेंट्स में लगा दूंगा, आप देख लीजिए खुद भी एक बार कैसे कर सकते हैं आप। आपको करना क्या है, आपको अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम या फिर अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन की ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी, सिंपल सी बात है। ऑल कोर्सेज में जाकर बैंक में SBI क्लर्क पर क्लिक करें और ये सामने ही हरे रंग का पड़ा मिलेगा। अब यहां पर कुछ भी प्राइस है टेंशन नहीं लेनी, बाय नाउ पर क्लिक करना है और फिर डिस्काउंट कोड भर देना है वाई थ्री एट थ्री।
Y three hundred and eighty three आप भरेंगे ये, और ये वेबसाइट पर आपको 1149 का पड़ जाएगा। लेकिन जब आप ये Y383 ऐप में यूज करेंगे तो यही चीज आपको 1100 की पड़ जाएगी। और बिलीव मी, आज से शुरू हो रहा है, लास्ट जो पुश चाहिए ना कि सर प्रॉब्लम ना आए बस लास्ट में कि सर पिछले चार महीने से अच्छी तैयारी कर रहा हूं मैं, कि लास्ट में कुछ गड़बड़ कर दी थी यार, काश मैं तैयारी कर लेता, तो वो वाली चीज ना हो, उसके लिए बैच है। इसका लिंक है मैं कमेंट्स में लगा देता हूं, बस ध्यान रखें किसी भी तरह की कोई भी कंफ्यूजन है वाई थ्री एट थ्री यूज कर लेना, बाकी भाई आपका संभाल लेगा। All the best guys, take care.